Hello friends, welcome to our channel. आप सब जानते हैं कि हमने इंटरव्यू सीरीज स्टार्ट की हुई है और क्लास टेंथ तक की वीडियोस अपलोड कर दी है। अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखे हैं तो आप देख सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा और सभी वीडियोस बहुत इंपॉर्टेंट है एंड आपके लिए हेल्पफुल भी रहेगी इंटरव्यू में। आज का जो वीडियो है वो स्पेसिफिकली है सिचुएशन बेस्ड क्वेश्चंस के लिए, क्योंकि बहुत सारे बच्चे कमेंट बॉक्स में पूछ रहे थे कि मैम सिचुएशन बेस्ड क्वेश्चंस ज़रूर बताएँ, ताकि आप जो हमें आंसर देंगे उनसे हमें हिंट मिलेगा और उसका हम यूज़ इंटरव्यू टाइम पर कर सकेंगे। तो कुछ स्टूडेंट्स ने तो क्वेश्चंस भी सेंड किए हैं कि इनका आंसर दीजिए सिचुएशन बेस्ड क्वेश्चंस का, और कुछ क्वेश्चंस ऐसे हैं जो मैं अपने तरफ से आपको दे रही हूँ जो आपके लिए बेनिफिशियल रह सकते हैं, चाहे वो केवीएस की ही बात करो, चाहे कोई और, अगर आप जैसे चंडीगढ़ का बता रहे हैं उसमें भी इंटरव्यू है, या कोई भी अलग से इंटरव्यू दोगे तो सिचुएशन बेस्ड क्वेश्चंस ऐसे हैं कि हर जगह पर जो भी टीचिंग फील्ड में आप इंटरव्यू देने वाले हो हर जगह पर काम आने वाले हैं। तो ध्यान से सुनिएगा और करते हैं वीडियो स्टार्ट। तो जिस स्टूडेंट ने क्वेश्चन सेंड किए हैं सबसे पहले कुछ क्वेश्चंस उन्हीं के ले लेते हैं जो आपके लिए भी हेल्पफुल रहेंगे और उनके भी जो डाउट्स हैं वो सॉर्ट आउट हो जाएंगे। तो क्वेश्चन वन है, आप यह शिक्षण कार्य क्यों करना चाहते हैं, यह पेशा किसी भी अन्य पेशे से बेहतर कैसे है? मतलब कि आप जो टीचर ही क्यों बनना चाहते हैं, अगर सिंपल लैंग्वेज में कहूँ तो, और ये जो आपकी जॉब है ये बाकी सब जॉब से अच्छी कैसे है। देखिए, आज ही हमारे पास एक और डाउट आया था जो कि अभी आ, नाम अभी याद नहीं आ रहा है, लेकिन उन्होंने कहा कि मैं पुलिस डिपार्टमेंट में अभी वर्क कर रहा हूँ, अभी जॉब कर रहा हूँ और मुझे केवीएस का इंटरव्यू भी देना है। तो अगर वो पूछते हैं कि आप पुलिस की जॉब क्यों छोड़ना चाहते हो, आप केवीएस में क्यों आना चाहते हो, तो मैं क्या करूँ, ऐसा क्या कहूँ कि वो कन्विंस हो जाए कि हाँ सच में ही मेरी रुचि पढ़ाने में है। तो ये क्वेश्चन काफ़ी सारे बच्चों का हो सकता है जो कहीं ना कहीं जॉब कर रहे हैं, कुछ बच्चे रेलवे से हैं, कुछ अलग-अलग फील्ड्स में अभी भी काम कर रहे हैं और वो केवीएस के लिए अप्लाई कर रहे हैं। तो ऐसा क्या कहे वो, अब जानते हैं। तो इसका आंसर आप क्या दे सकते हैं उसकी बात करते हैं। सबसे पहले मैं बताती हूँ कि जिन्होंने ये क्वेश्चन पूछा था उन्होंने साथ में यह भी कहा था कि मुझे स्टूडेंट्स के साथ, छोटे बच्चे जो होते हैं उनके साथ टाइम स्पेंड करना बहुत अच्छा लगता है। तो आप ये लाइन भी ऐड कर सकते हैं, बिल्कुल बहुत अच्छी लाइन है कि आपके छोटो छोटे बच्चों के साथ खेलना या उनके साथ एंजॉय करना या उनके साथ टाइम स्पेंड करना आपको अच्छा लगता है। दूसरा आप क्या कह सकते हैं, देखिए आपको ही पता है कि दोनों में समाज सेवा या समाज सुधार किया जा सकता है, चाहे वो पुलिस की जॉब है चाहे वो एजुकेशन फील्ड की जॉब है। लेकिन अपना आंसर बेहतर कैसे बनाए, क्योंकि आपको तो अब एजुकेशन के लिए आप इंटरव्यू दे रहे हैं, तो आप कह सकते हो कि जो टीचिंग है वो एक नोबल प्रोफेशन है। क्यों नोबल प्रोफेशन है? क्योंकि देखिए हम किसके लिए आप अप्लाई कर रहे हो, पीआरटी के लिए अप्लाई कर रहे हैं। सबसे पहली बात है कि आप ही उनका बेस बनाते हैं। अगर बच्चे का बेस स्ट्रॉन्ग है तभी जाकर वो बहुत अच्छा से अपनी पढ़ाई कर पाता है और आगे चल के वही बच्चे जिन्होंने आप, आपने जिनको पढ़ाया, जिनका बेस स्ट्रॉन्ग किया, फाउंडेशन उनका बनाया, वही आगे चल के पुलिस बनता है, कोई डॉक्टर बनता है, कोई इंजीनियर बनता है, कोई साइंटिस्ट बनता है, कोई कुछ बनता है। और इस वजह से जो लोग हैं आपको बहुत लंबे टाइम तक याद रखते हैं, मतलब people reminds you for long time. पूरे ऑल अगर अपनी ज़िंदगी में कहे तो देखिए, अध्यापक का अगर कोई भी इंसान अपने सक्सेसफुल अगर अगर उनको मिलती है तो वो सबसे पहले नाम लेगा अपने पेरेंट्स का, दूसरा नाम लेगा टीचर्स का। तो कहोगे आप कि टीचर्स को भी, टीचर्स एक ऐसा प्रोफेशन है जिसमें आप बच्चों के कैलिबर को निखारते हो, बच्चों को नरिश करते हो, उनका उनका डेवलपमेंट करते हो, सही डायरेक्शन में उनको गाइड करते हो, उनको एक सही रास्ता दिखाते हो कि आप इस रास्ते पर अगर चलोगे तो यहाँ चल करके आपके आपको सक्सेस मिलेगी। दूसरा, आप गुड सिटीजन्स प्रोवाइड कर रहे हो अपने कंट्री को। तो इस तरीके की बात अगर कहोगे इस आंसर में तो उनको भी लगेगा हाँ कि आप सच में ही सीरियस हो, आप सच में एजुकेशन की जॉब चाहते हो। इसके अलावा आप कह सकते हो कि देखिए, पुलिस की जॉब होती है, जो भी कुछ गलत काम करता है, इलीगल करता है या क्रिमिनल्स है, कोई भी क्राइम करता है, लॉ के अगेंस्ट जाता है, उनको आप पनिश करते हो। तो आप ऐसा काम करना चाहोगे टीचिंग फील्ड में जा करके, आप स्टूडेंट्स को सही मार्ग दिखाओगे, उनको राइट एंड रॉन्ग का पहचान कराओगे, उनके अंदर अच्छी moral values and human values inculcate कराओगे। ये सब चीज़ें मैंने आपको पहले भी जो सूटेबिलिटी टू द पोस्ट है उसमें भी बताई हुई है कि आप ये सब जोड़ सकते हो। प्लस वो जिन्होंने मुझसे पूछा है कि अभी वो पुलिस में जॉब कर रहे हैं, वो तो बिल्कुल जोड़ सकते हैं कि मुझे अभी तो मुझे जो बड़े हैं या जो क्राइम करते हैं उन्हीं को पनिश करना पड़ता है, लेकिन मैं चाहता हूँ कि छोटे बच्चों को ही ऐसी शिक्षा दूँ, ऐसे उनको मौलिक मोरल वैल्यूज़ दूँ, उनको ह्यूमन वैल्यूज़ दूँ कि वे कुछ गलत ना करें, वो सही रास्ता, सही मार्गदर्शन मैं उनका करना चाहता हूँ। तो इस तरीके की बात अगर आप कहोगे तो ऑटोमेटिकली उनके ऊपर बहुत अच्छा इन्फ्लुएंस पड़ने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है जो मैं अपनी तरफ से आपको बता रही हूँ, कहीं भी यूज़ हो सकता है इंटरव्यू में। क्वेश्चन है, how do you make learning fun? आप शिक्षण को कैसे मज़ेदार बना सकते हैं? क्वेश्चन ये है, ठीक है। और ज़रूरी नहीं है ये क्वेश्चन पूछे तभी आप इसको इंक्लूड कर सकते हैं। अगर कोई भी ऐसी बात है जहाँ पर आपको लगता है कि मैं क्या अलग करूँगा या किस तरीके से पढ़ाऊँगा, उनमें भी ये आंसर आप डाल सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से आप सोचना शुरू कर दीजिए कि इस अगर मैं कोई क्वेश्चन या आंसर बताती हूँ तो उसको कहाँ कहाँ पर हम यूज़ कर सकते हैं, और उसी के अकॉर्डिंग अपने इंटरव्यू को आपको हैंडल करना है, वैसे ही आंसर देने हैं। ये नहीं है कि आपको डर जाना है थोड़ा सा भी अगर क्वेश्चन में ट्विस्ट है तो। देखिए वहाँ पर आपका कॉन्फिडेंस लेवल चेक होगा, तो कॉन्फिडेंस लेवल आपको कॉन्फिडेंटली आंसर्स देने हैं, आपके पास नॉलेज है उसका यूज़ वहाँ पर करना है। तो आप क्या कह सकते हो, आप कैसे शिक्षण को मज़ेदार बनाएंगे, इसका आंसर अब बात कर लेते हैं।
आप सब सुनिए, देखिए ये क्वेश्चन का आंसर मैंने बहुत पहले लिखा था और वही मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। क्वेश्चन में देखिए, लर्निंग फन मज़ेदार बनाने में ये ज़रूरी नहीं है कि मज़ेदार तब ही बनेगी जब आप कोई उनके लिए टीचिंग मटेरियल लाएंगे, या मज़ेदार तब ही बनेगी जब आप उनको बाहर घुमाने के लिए ले जाएंगे। तो कैसे मज़ेदार बना सकते हैं? आप कह सकते हो कि to make learning as fun mean students enjoy learning, whatever activities I am using they will actively participate in it. मतलब क्या हुआ कि ज़रूरी नहीं है, एक लर्निंग को फन बनाने का मतलब यही है कि जो भी मैं उनको पढ़ा रही हूँ, जो भी मैं मेथोडोलॉजी यूज़ कर रही हूँ, जो भी मैं एक्टिविटीज़ करा रही हूँ, उनमें वो एक्टिवली पार्टिसिपेट करे और पढ़ाई को बोझ ना समझते हुए पढ़ाई में आनंद ले, पढ़ाई में रुचि ले। तो ये चीज़ हुआ, पहला पॉइंट ये बना लीजिए। दूसरी बात करते हैं, आगे लिखा है कि the classroom environment is so comfortable that children learn by doing and at their own pace. मतलब हुआ कि क्लासरूम का जो कक्षा कक्ष का वातावरण होना चाहिए वो ऐसा होना चाहिए कि हर, हर एक बच्चा उसमें कंफर्टेबल महसूस करे और बच्चा लर्निंग बाय डूइंग से सीखे, करके सीखे, हैंड्स ऑन एक्टिविटीज़ से सीखे और अपनी पेस से सीखे। पेस का मतलब है अपनी गति से सीखे। ये नहीं है कि अगर आप बहुत फास्ट पढ़ा रहे हो और बच्चा स्लो लर्नर है तो उसको कुछ समझ ना आए, ऐसा नहीं होना चाहिए। हर एक, मैंने पहले भी जो आपका सुटेबली टू द पोस्ट में क्या कैसे क्वेश्चन पुटअप हो गए वो एक क्लास ली हुई है पार्ट टू में, अगर वो नहीं देखे तो उसमें भी मैंने यही बात कही है कि जैसे जो ज़्यादा इंटेलिजेंट बच्चे हैं उनके लिए आप क्या करेंगे, एनरिच्ड प्रोग्राम आप उनके, उनको शीट्स देंगे, उसका जितना उनको आता है उसके अबव लेवल का। दूसरी बात कही मैंने कि जो नॉर्मल पेस है वो आपके पेस से सीख सकते हैं, लेकिन जो स्लो है, जो थोड़ा सा वीक रह गई है या उनको वो कंसेप्ट नहीं आया है, उनके लिए आप एक्स्ट्रा क्लासेस कर सकते हैं। प्लस आप ये देखेंगे कि कहाँ पर बच्चे लैक करता है, कहाँ तक उसको समझ में आया है, कौन सा कंसेप्ट उसको समझ नहीं आया है। और जहाँ, जैसे ही आपको पता चलता है वो डायग्नोस्टिक टेस्ट लेने के बाद कि कहाँ पर बच्चा अभी है, उसके बाद आपको रेमेडी स्टार्ट कर देनी है। तो इस तरीके की बात आप कहेंगे, ठीक है। तो ये तो जस्ट मैंने लिखा हुआ है और बता रही हूँ मैं आपको साथ-साथ। फिर मैंने लिखा है कि to make learning a fun I will use rhymes, songs, chants, poems to introduce a topic in an interesting way. Lesson plan कैसा हो, क्लास फाइव वाले में भी मैंने यही बताया था कि कोई भी टॉपिक वहाँ पर स्टार्ट करेंगे, चाहे आप स्टोरी से करना, चाहे आप पोएम से करना, चाहे आप कोई और एक्टिविटी लेना, लेकिन ये नहीं है कि अगर उन्होंने एडिशन कह दिया तो जाते ही वाइट बोर्ड पर लिख दिया आपने two plus two is equal to four, ऐसे नहीं लिखना।
और एक चीज़ और मैं बताना चाहूँगी कि देखिए जो मैंने बताया था ना कि टोटल नंबर ऑफ़ स्टूडेंट्स लिखना है और फिर प्रेजेंट एब्सेंट लिखना है, उनमें एक काम कर सकते हो कि चार तो आपके इंटरव्यू पैनल वाले होंगे और एक आप होगे, तो उसमें क्या कर सकते हो, फाइव टोटल स्टूडेंट्स में फाइव लिख सकते हो, प्रेजेंट फाइव लिख सकते हो, एबसेंट डबल ज़ीरो लिख सकते हैं। अगर वो पूछे कि फाइव कौन, आप कह सकते हो सर चार तो आप और एक मैं, तो उससे क्या होगा कि उनका भी ध्यान आपकी तरफ जाएगा कि ये कुछ अलग कर रहा है, ये ब्लैंक नहीं छोड़ रहा, तो वो चीज़ आप कर सकते हो। मैंने पहले कहा था ब्लैंक, लेकिन अब मैं कहना चाहूँगी क्योंकि मैं भी यही चाहती हूँ कि आपका बेस्ट इंटरव्यू हो। फाइन, तो मैंने अभी कहा है कि जो लर्निंग को फन बनाने के लिए आप क्या कर सकते हो, जो भी टॉपिक आप इंट्रोड्यूस कराओ उसमें चाहे कोई राइम्स यूज़ करे, पोएम यूज़ करे, चाहे कोई सॉन्ग, चाहे चैंट्स, चाहे स्टोरी यूज़ कर रहे हैं या कोई एक्टिविटी यूज़ कर रहे हैं, तो उससे भी क्या होगा कि आपका शिक्षण जो होगा वो रोचक होगा। ठीक, आगे कहा है कि I will give them the opportunity to learn by their experiences, मतलब बच्चों को अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करनी है कि बच्चे अपने एक्सपीरियंसेस से, से सीखे, ठीक है, और अपने इमीडिएट एनवायरनमेंट में एक्सप्लोर करते हुए सीखे। जैसे आपको पता है ना कि स्टार्टिंग में अगर क्लास टू थ्री की बात करें तो बच्चों को कोई होमवर्क नहीं देना चाहिए। बच्चों को ऐसा होमवर्क देना चाहिए कि बच्चा खुद मतलब कुछ कर भी नहीं रहा, कुछ पढ़ाई मतलब किताब नहीं उठा रहा है, लेकिन फिर भी कुछ सीख रहा है। कैसे सीख रहा है? अपने आसपास से सीख रहा है। तो ये चीज़ें आपको भी इंक्लूड करनी है कि उनका जो मैं कोशिश करूँगी कि जो उनकी डेली लाइफ है उनका, उनको कनेक्ट कर सकूँ लर्निंग से। तो इस तरीके की बात आपको कहनी है, इस तरीके से आप शिक्षण को मज़ेदार बना सकते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है जो मैं अपनी तरफ से ही ले रही हूँ, और क्वेश्चन है कि अगर आप कुछ बच्चे को होमवर्क देते हो या कोई भी काम अगर आप कहते हो और बच्चा कह देता कि नहीं मैं नहीं करूँगा या वो होमवर्क नहीं करके लाता है, तो आप उस सिचुएशन में क्या करेंगे? ठीक है, क्वेश्चन ये है। तो आंसर आप कह सकते हैं कि if I face such situation then my first step is to identify and addressing the root cause of the students refusal to work. मतलब क्या है कि अगर मुझे ऐसी सिचुएशन कहीं दिखती है कि बच्चे से मैंने कुछ काम कहा या होमवर्क दिया और वो नहीं करके लाया, या ऑन the spot मैंने कुछ भी कहा कि बच्चे अपनी, बेटा अपनी किताब खोल लो, ऐसा कुछ कहा है और बच्चा कह रहा है कि नहीं मुझे नहीं खोलनी, वो उल्टा आपको जवाब दे रहा है, तो उस सिचुएशन में आप क्या कहेंगे? देखिए वहाँ पर मैंने आपको पहले भी बताया है कि पनिशमेंट की बात तो बिल्कुल करनी ही नहीं है। आपको एक स्टूडेंट बन के जाना है, आपको एक ना स्ट्रिक्ट सा टीचर नहीं बन के जाना, या कह सकते हो आपको एक डेमोक्रेटिक टीचर बन के जाना है जो फ्रीडम भी देता है। ठीक है, तो मार पिटाई की डांट फटकार की बात वहाँ पर बिल्कुल नहीं करेंगे और होनी भी नहीं चाहिए। चाहे इंटरव्यू की बात है, चाहे आगे की बात है, ये चीज़ जितनी मिनिमम रहेगी ना उतना अच्छा रहेगा, ठीक है? क्योंकि बच्चों के एक साइकोलॉजिकल पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो ये सब बिल्कुल गलत है। तो मैंने कहा है अभी कि अगर ऐसी सिचुएशन मिलती है तो मैं सबसे पहला स्टेप तो यही होगा, सबसे पहला चरण तो यही होगा कि मैं रूट कोज को देखूँ, वो कारण देखूँ, उस कारण को पहचानूँ और फिर उस पर काम करना शुरू करूँ कि किस वजह से ऐसा क्या वजह हुई कि बच्चे ने मुझसे मना किया काम करने के लिए, क्या मेरी ही पहले कोई गलती हुई है या बच्चे की आज तबीयत ठीक नहीं है या क्या अन्य कारण है या बच्चे के घर में आज लड़ाई थी इस वजह से बच्चा पढ़ाई नहीं कर पा रहा है, मन नहीं है उसका, या कुछ भी एक्स वाई जेड कारण हो सकते हैं। तो सबसे पहला काम तो यही होगा कि आइडेंटिफाई करें रीज़न को और फिर उसको एड्रेस करने की कोशिश करें। अगर आपको कारण नहीं पता तो आप डायग्नोज करके रेमेडी क्या दोगे उसको, है ना? तो वही बात है। फिर आगे कह सकते हो आप कि I will encourage the child in light hearted way and never show that I am frustrated और डिस्करेज्ड। मतलब क्या हुआ कि मैं जो हूँ छोटे बच्चों को या कोई भी बच्चा है जिसने भी मना किया उसको एनकरेज करूँगी लाइट हार्टेड वे में, मतलब बहुत प्यार से उनको कहूँगी और बिल्कुल भी मेरे चेहरे पर या मैं बिल्कुल भी जो भी अगर मैं फ्रस्ट्रेट भी हुई हूँ, अगर मैं डिस्करेज्ड भी हुई हूँ कि ऐसा क्यों हुआ या मुझे थोड़ा सा टेंशन हुआ है, वो सब उसका एक साइन भी मैं बच्चों को नहीं शो करूँगी, ठीक है, लेकिन उनको बहुत प्यार से पूछूँगी या उनको समझाऊँगी। I will give the student the chance to express himself और herself that is bothering inside and take action accordingly. Next मैं कहती हूँ कि अगर मैं क्या करूँगी, बच्चे को चांस दूँगी कि वो अपने आप को एक्सप्रेस करे क्या उनके अंदर है। वो बहुत प्यार से पूछ, लाइट हार्टेड वे में इसलिए कहा कि बहुत जेंटली आपको पूछना, अगर आप गुस्से में पूछेंगे तो बच्चा कुछ नहीं बताने वाला, ठीक है। अगर आपने पहले ही दिखा दिया, आपने पहले ही डंडा दिखा दिया, पहले ही आपने डांट मार दी, तो बच्चे कुछ नहीं बताएगा और बच्चे का क्या होगा, बहुत नेगेटिव बच्चा होता चला जाएगा। फिर चाहे वो उनके पेरेंट्स के प्रति है, चाहे वो टीचर्स के प्रति है, ठीक है। तो वो प्रॉब्लम ऐसे सोल्व नहीं होती। मैं हमेशा कहती हूँ कि डांट फटकार से या मारपीट से कभी भी प्रॉब्लम सोल्व नहीं होती, बढ़ ज़रूर सकती है। तो मैंने कहा है कि मैं एक चांस दूँगी कि बच्चा, चाहे वो लड़का है चाहे वो लड़की है, अपने आप को एक्सप्रेस करे कि क्या है जो उनके अंदर उनको चिंता का कारण है और उसके अकॉर्डिंग स्टेप लूँगी, उसके अकॉर्डिंग एक्शन लूँगी। तो ये बात मैंने कही है, ये आप कह सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है जो इन्हीं स्टूडेंट ने पूछा हुआ है, क्वेश्चन है कि आप क्या कहेंगे कि आपकी ताकत क्या है और आप उन्हें अपने शिक्षण में कैसे इस्तेमाल करेंगे? ठीक है, ये जो स्ट्रेंथ्स और वीकनेस वाला है, मैंने क्लास फोर में बहुत अच्छे से बताया हुआ है कि कैसी वीकनेस अगर पूछे तो क्या बोलना है, स्ट्रेंथ अगर पूछे तो क्या बोलना है और उसको कैसे कोरिलेट कर सकते हैं। लेकिन फिर भी मैं बता देती हूँ, और इन स्टूडेंट ने भी पूछा था कि मेरी ये स्ट्रेंथ्स है और इसको मैं कैसे कोरिलेट करके बता सकता हूँ, तो मैं वही आपके साथ भी शेयर करना चाहूँगी, क्योंकि हो सकता है कि आप भी वही स्ट्रेंथ बोलना चाहें और कैसे कोरिलेट कर सकेंगे, तो उसके बारे में भी बात कर लेते हैं। तो इन्हीं स्टूडेंट ने पूछा था कि सेल्फ मोटिवेटेड है, करेजियस, इंडस्ट्रियस पर्सनैलिटी को हम कैसे कोरिलेट कर सकते हैं। ठीक है, ये जो रिप्लाई किया था मैं वही पढ़ करके बता देती हूँ ताकि आपको ये हेल्पफुल रहे। सेल्फ मोटिवेटेड में आप कह सकते हो, सर जब भी मैं कोई एग्ज़ाम देता हूँ तो बहुत नर्वस हो जाता हूँ, उस टाइम ऐसा लगता है कि पता नहीं क्या होगा, पर मैं खुद को मोटिवेट करता रहता हूँ पॉजिटिव बातें सोच के। मैंने पढ़ाई की है, मेहनत की है और देन पेपर को कॉन्फिडेंस के साथ देने की कोशिश करता हूँ। ठीक है, ये चीज़ अगर आप कहोगे ना, इंटरव्यू की बात करें तो इंटरव्यू में भी कह सकते हो कि सर मैं ना फर्स्ट टाइम इंटरव्यू दे रहा हूँ, या जो बच्चे दे रहे हैं सच में ही, या फिर कह सकते हो कि इंटरव्यू से पहले मैं काफ़ी नर्वस हो जाता हूँ, लेकिन मैं खुद को सेल्फ मोटिवेट कर रहा था कि मुझे अगर मैंने यहाँ तक अगर मैं आया हूँ, मैंने रिटर्न वाला क्लियर किया है तो मैं इंटरव्यू भी क्लियर करूँ और जॉब मुझे मिले। तो इस तरीके की बात आप कह सकते हो, ऑन द स्पॉट ये बातें भी बोल सकते हो। ठीक है, और इसके अलावा आप कह सकते हो कि आ, मेरा एक बार किसी पेपर में कम मार्क्स आए, इस तरीके का अगर आपके साथ कुछ हुआ है जिसमें आपने बहुत मेहनत की थी और आपके मार्क्स कम आए, तो भी आप कह सकते हो कि मैंने खुद को ही स्ट्रॉन्ग बनाया। मुझे ये था कि इस बार ऐसा हो गया, कम मार्क्स आए, मेरी मेहनत का फल नहीं मिला, लेकिन नेक्स्ट टाइम मुझे अपना एग्ज़ाम क्रैक करना है, नेक्स्ट टाइम मुझे सक्सेस ज़रूर मिलेगी। इस तरीके से तरीके से आपने अपने आप को मोटिवेट किया, तो ये चीज़ें आप इंक्लूड कर सकते हो। ठीक है, बात करती हूँ इंडस्ट्रियस कैसे हो, इंडस्ट्रियस पर्सनैलिटी है तो देखिए टीचिंग लाइन है तो इंडस्ट्रियस होना तो बहुत ज़रूरी है। इंडस्ट्रियस हो तभी तो कुछ काम करोगे बच्चों के लिए, अगर लेजी लंप हो तो बच्चों को क्या शिक्षा मिलेगी आपसे। ठीक है, जो भी आप चाइल्ड सेंटर्ड एजुकेशन दोगे ऐसा बोलते हो, बच्चों की नीड को फुलफिल करोगे ऐसा कहते हो आप, उनकी Psychology को समझोगे, ऐसी ऐसी बातें करते हो तो उनके लिए तो इंडस्ट्रियस होना ज़रूरी है ही। ठीक है, तो ये चीज़ है। और आप कह सकते हो इसके अलावा इंडस्ट्रियस हूँ मैं, अपने मन अपने काम को बहुत मन से करता हूँ और अपने हंड्रेड परसेंट एफर्ट्स लगाता हूँ कि मुझे ये गोल अगर मैंने अपना बनाया है तो इसको अचीव भी करूँ। तो इस तरीके की पर्सनैलिटी आप हो।
Then courageous की अगर मैं बात करूँ तो करेजियस में आप वही कह सकते हो कि लाइफ में हर चीज़ को, हर चैलेंज को आप सीरियसली लेते हो, ठीक है। ये नहीं है कि आपने ये सोचा कि मुझे अभी केवीएस का, केवीएस में सिलेक्शन चाहिए और आप मेहनत कर नहीं रहे हो, ठीक है। तो क्या होगा, आपका रिटर्न भी नहीं क्लियर होगा, इंटरव्यू तो बहुत दूर की बात है। तो करेजियस ज़रूरी नहीं है कि आपको शेर का सामना करना ही करेज वाली बात है। करेज छोटी छोटी बात में भी ढूंढा जा सकता है, ठीक है। हर चीज़ को लाइफ में जो चैलेंजेस है उनको सीरियसली लेते हो और अपना हंड्रेड परसेंट देते हो उन गोल्स को, उन चैलेंजेस को, आप आपकी लाइफ में वो चैलेंजेस फुलफिल हो इस तरीके से, ठीक है। सबकी लाइफ में उतार चढ़ाव आते हैं, आप उनका सामना डटकर करते हो, पॉजिटिव एटीट्यूड के साथ करते हो, वो भी तो करेज है। तो ये लाइंस आप यूज़ कर सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। इस वाली वीडियो में ना फाइव क्वेश्चन ही लेती हूँ क्योंकि फिर बहुत बड़ी वीडियो हो जाती है और अपलोड करने में थोड़ी प्रॉब्लम होती है। तो फाइव क्वेश्चन इसमें और फाइव क्वेश्चन एक अगली वीडियो में डाल दूँगी आज ही। अगर सिचुएशन बेस्ड क्वेश्चंस की बात करें तो एक क्वेश्चन और ले लेती हूँ, ठीक है। ये पहले भी किसी से पूछा हुआ है और हो सकता है आगे भी पूछ ले, बहुत नॉर्मल सा क्वेश्चन है। और क्वेश्चन ये है कि सपोज़ आप कहीं पर आपकी ज्वाइनिंग हो गई है, केवीएस में ही हो गई है, आप ये मान के चलिए, ठीक है। तो उसके बाद क्या है कि रिसर्च के बाद आपका पीरियड है, ठीक। और रिसर्च जैसे ही ख़त्म होने को थी, दो बच्चों के बीच में लड़ाई हो गई और बच्चों ने एक दूसरे को बहुत बुरी तरीके से मार पिटाई की और एक बच्चे को थोड़ी ज़्यादा चोट लग गई, ठीक है। तो उस सिचुएशन में जैसे ही फिर रिसर्च ओवर होकर के आप अंदर गए, आपने देखा कि दो बच्चे लड़ाई कर रहे हैं, आप उस सिचुएशन में क्या करेंगे? तो ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है, आप इसका आंसर क्या करेंगे? वो हो सकता है आपको उकसाए कि आप उनको चाटा मारिए या आप उन पर गुस्सा कीजिए, ऐसा कुछ कहे, ठीक है। वो ना एक आपका सच बताऊं तो आपका वो भी देखना चाहते हैं कि आपका एटीट्यूड कैसा है, आप कैसी पर्सनैलिटी है, आप ज़्यादा गुस्से वाली पर्सनैलिटी तो नहीं है, आप पेशेंस है आपके अंदर या नहीं है। तो वो चीज़ ना ऑन the spot जब भी हो जाती है। और कुछ ऐसे होते हैं जो बहुत एकदम से जिनको गुस्सा आता है तो वो तो वहीं रिफ्लेक्ट कर देते हैं कि हाँ मैं बहुत गुस्से वाला हूँ, उनके ऊपर भी गुस्सा कर दूंगा या इस तरीके की बात। लेकिन आप, मैंने बताया कि पनिशमेंट का बिल्कुल भी आपको नहीं सोचना है कि आप उनको चाटा मारेंगे, आप उनके ऊपर गुस्सा करेंगे। मैंने पहले भी कहा है कि गुस्सा करना is not the solution. पिटाई करने से आपकी प्रॉब्लम कम नहीं होगी, बढ़ चाहे सकती है। तो ये चीज़ तो आपको करनी ही नहीं है। तो आप क्या करेंगे, क्या एक्शन लेंगे उस पर? तो आप क्या कहेंगे कि आ, सर सबसे पहली चीज़ तो जो बच्चे लड़ाई कर रहे हैं उनको मैं अलग करूँगा कि भाई आप लड़ाई मत कीजिए, और जिस बच्चे को चोट आई है उनका फर्स्ट एड कराऊंगा मेडिकल रूम में ले जा कर के बच्चे को, और जो भी उनको रेस्ट की ज़रूरत है या फिर उनको जो भी पट्टी बैंडेज करानी है वो करा दूंगा। एंड then मैं बच्चे को, दूसरा वाला बच्चा जो है उनको पर्सनली गाइड करूँगा। पर्सनली गाइड करना ज़रूर बोलना है। क्यों बोलना है पर्सनली गाइड करोगे? देखिए, अगर आप बच्चे को सबके सामने कहोगे तो बच्चे को इंसल्ट फील होगी और हो सकता है कि उनका उनका सेल्फ कंसेप्ट भी ख़राब हो जाए, ठीक है? क्योंकि ऐसे अगर आप सबके सामने पनिश करते हैं तो बच्चा बहुत शेमफुल महसूस करता है और आगे मतलब जो दूसरे दोस्त हो गए या क्लासमेट के दूसरे बच्चे हैं उनके, वो चिढ़ाए तो उनका और ज़्यादा डैमेज होने लग जाता है। तो आपकी सबसे चीज़ तो पहले यही है कि आप कहोगे कि मैं पर्सनली उनको काउंसल करूँगा, गाइड करूँगा कि बेटा ये लड़ाई करना अच्छी बात नहीं है, आप क्यों लड़ाई करते हो? जो भी रीज़न बताते हो पहले उनकी बात पूरी सुननी है और उसके हिसाब से मैं काउंसिल करूँगा। ये नहीं है कि पहले ही मैंने कहना शुरू कर दिया कि आपने ऐसा क्यों किया या चिल्लाना शुरू कर दिया अकेले में, वो भी चीज़ नहीं। सबसे पहले आप जानेंगे कि कोज़ क्या था और फिर गाइड करूँगा। तो इस तरीके की बात आपको कहनी है, क्योंकि आपको भी नहीं पता है कि रीज़न क्या है और ना ही टीचर्स ने अभी बताया है कुछ। तो रीज़न जो है उसके अकॉर्डिंग आप गाइड करेंगे, ये बात कह देंगे आप, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही। कुछ बच्चों का इंटरव्यू कल है, कुछ का परसों है, कुछ का सत्ताईस को है। तो उन जिनका इंटरव्यू कल है उन सबको मैं ऑल द बेस्ट कहना चाहूँगी। अपना इंटरव्यू बहुत अच्छे से दे और बिल्कुल भी टेंशन ना ले, क्योंकि कुछ बच्चे, बहुत सारे बच्चे जो मैंने वीडियो डाली थी उसको देखने के बाद कह रहे हैं कि मैम मैं तो बहुत नर्वस हो गया हूँ, मुझे बहुत डर लग रहा है, इस तरीके के मैसेजेस आ रहे हैं। तो बिल्कुल भी डरने की ज़रूरत नहीं है। मैंने बताया है कि जो नॉर्थ ईस्ट वाला मैंने एक्सपीरियंस अभी शेयर किया है उसमें वैकेंसीज बहुत कम थी, जनरल की सिर्फ सेवेंटी वैकेंसीज थी, बहुत रिड्यूस हो गई थी। इस वजह से उन्होंने इंटरव्यू का स्टैंडर्ड हाई कर दिया था। तो इस इस वजह से आपको डरने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। कॉन्फिडेंस लेवल बिल्कुल मेंटेन करना है, एक स्माइलिंग फेस होना चाहिए और आई कांटेक्ट भी मेंटेन करना है, ठीक है। इन छोटी छोटी बातों का बिल्कुल ध्यान रखना है। आपने ये वीडियो देखी उसके लिए thank you so much. Video पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें।